ఇంకా చాప్టర్ త్రీ ఉందంట బ్రో. తన్నానే తానే తానే తందానే తానే తానే.
क्या हुआ? यही सोच रहे हो ना आप लोग कि यार ये तो माइकल के मूवी रिव्यू का वीडियो है, राइट? पर इसमें KGF 2 का म्यूजिक क्यों बज रहा है? Well let me tell you, ये म्यूजिक इसलिए बज रहा है क्योंकि जब आप माइकल इस मूवी को देखने के लिए जाते हो तो आपके बैक ऑफ द माइंड में पूरी की पूरी KGF 2 की पिक्चर चलती है। पता है, बहुत सारी चीज़ें सिमिलर है, मतलब ये दोनों मूवीज में जो सिमिलर चीज़ें मुझे लगी, सबसे पहले मैं वो पॉइंट आउट करना चाहूँगी। जो प्लॉट है बेसिकली वो बहुत ज़्यादा सिमिलर है कि एक छोटा बच्चा होता है जिसकी माँ के साथ दुर्व्यवहार होता है और उसकी वजह से वो अनाथ हो जाता है। उसके बाद वो उसके जो दुश्मन होते हैं बेसिकली, या फिर अपना जो बाप होता है उसको ढूंढने के लिए निकलता है और उसको उसका मर्डर करना उसकी ज़िंदगी का एक मकसद बन जाता है। और बेसिकली इस पूरे प्लॉट में नाइन्टीज़ के थोड़ा सा पहले, नाइन्टीज़ में और नाइन्टीज़ के थोड़ा सा बाद ये वाला पूरा एक वक्त दिखाया गया है, जिसकी वजह से जो फैशन है, जो बेल बॉटम पैंट्स आपको दिखाई देगी, जिस प्रकार से गुंडे उस टाइम पर थे, उनके सनग्लासेस, उनकी कार्स, उनके हवेलियाँ, उनके ऑफिसेस, सारी की सारी चीज़, in fact that colour contrast palette, everything, एक माँ के साथ जो एक बॉन्डिंग है उसका एक एंगल, ये सारी चीज़ें आपको KGF 2 में ऑलरेडी आपने देखी हुई है, इसलिए मूवी आपको कुछ ज़्यादा नया नहीं ऑफर करती। अब इस मूवी की एक और चीज़ है जो मुझे इतनी ज़्यादा पसंद नहीं आई, और वो ये है कि पूरे मूवी में, लिटरली पूरे मूवी में जो मेन लीड एक्टर है माइकल, जिनका नाम है संदीप किशन, बेसिकली इनको गिन चुन के गिन चुन के बस आठ या दस ही लाइनें दी गई है पूरे दो घंटे पाँच मिनट की इस मूवी में। और पता नहीं क्यों, मतलब वो कुछ बात ही नहीं कर रहे पूरी मूवी में, वो बस वो बस मोन्टाजेस दे रहे हैं बैक टू बैक। एंड कहीं ना कहीं पे वो एक चीज़ खलती है, क्योंकि जब आप एक लीड एक्टर का रोल प्ले करते हैं तो आपसे बहुत ज़्यादा अच्छे डायलॉग्स की उम्मीदें होती है, और वही उम्मीदें, वही चीज़ें हमें KGF में मिलती है, राइट?
वो भाई क्या तेरा बाप का है कह रहा?
नहीं रे, तेरे बाप की है और तेरा बाप मैं हूं।
याद है वो सारी सीटियाँ, वो सारी तालियां जो KGF के हर लिटरली हर तीसरे डायलॉग पे बज रही थी थिएटर्स में। क्या माइकल ये मूवी बहुत बुरी है, इसमें कुछ भी अच्छा नहीं है? तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ऑब्वियसली इस मूवी का बीजीएम बहुत ज़्यादा अच्छा है, बैकग्राउंड म्यूजिक हर जगह पे जहाँ जहाँ पे फाइट सीक्वेंसेस हो रहे हैं, एक्शन कोरियोग्राफी, सब कुछ बहुत फ्रेश लगता है और रिफ्रेशिंग लगता है। और हाँ, एक दो जगह पे थोड़ा सा V F X V F X का काम ऊपर नीचे, बट I guess जब आपकी एक्शन में कन्विक्शन दिखता है ना, तो ये सारी चीज़ें हम लोग थोड़ा सा नज़रअंदाज कर सकते हैं। सो बेसिकली डायरेक्टर रंजीत भाई साहब जो है, इन्होंने बेसिकली जो KGF 2 वाली स्टोरी है वो बहुत ही सिमिलर वैसी ही यहाँ पर डायरेक्शन हमें भी दिखता है। हर तीन चार सेकंड्स के बाद जो कट्स है वो दिए गए हैं, उसके बाद जिस प्रकार से स्टोरी नरेट की जाती है। इनफैक्ट के जी एफ टू में भी एक एक्टर थे लंबे बालों वाले, I am sorry I don't know his name, but काफ़ी बेहतरीन से एक्टर है। वही एक्टर यहाँ पर भी हमें दिखते हैं सेम अवतार में, सेम uh, बालों की चोटी वो सब बांधा हुआ उन्होंने, और सेम वो भी यहाँ पर स्टोरी नरेट कर रहे हैं। तो कहीं ना कहीं पे मुझे लगता है कि एक you know Bollywood की एक आदत है कि अगर कोई एक पैंतरा काम कर गया ना तो वो अगले पाँच साल तक बस वही सिनेमे बनाते चलेंगे, और इसी की वजह से बॉलीवुड फिलहाल आज बहुत ही बुरे कगार पे खड़ा है। बेसिकली माइकल में वही सारी पुरानी चीज़ें हैं, गुंडों गैंग्स ऑफ गुंड, मतलब गुंडास जो भी उनके बीच बैटल्स हो रही है, एक दूसरे को मार रहे हैं, पीट रहे हैं, स्ट्रैटेजीज बना रही है, सारी चीज़ें बहुत ही मतलब आपको पता है कि आगे क्या होने वाला है। हर सीन के बाद आपको पता चलता है कि आगे क्या होने वाला है, इसलिए ये मूवी कुछ भी नया नहीं ऑफर कर रही है आप लोगों को। तो I like to recommend you all कि ये थिएटर में जाके देखने वाली मूवी नहीं है, आप इसको ओटीटी पे वेट करो या फिर टेलीविजन पे आने का वेट करो, और वन टाइम वॉच तो डेफिनेटली है। तो अब जैसे मैंने पहले भी कहा कि बीजीएम बहुत अच्छा है इस मूवी का, पर इसके साथ साथ एक सबसे बढ़िया चीज़ है इस मूवी की और वो है विजय सेतुपति। यस, पर भाई साहब मतलब जो विजय सेतुपति की एंट्री हुई है ना मूवी में, कहीं ना कहीं पे हम लोग, I am telling you, we were only seven to eight people sitting in the theatre for this movie, and हम सातों के सातों लोग सीटियां बजा रहे थे, तालियां बजा रहे थे जब विजय सेतुपति की एंट्री हुई। एंड मतलब he just whenever he comes on the stage, he just owns it, like literally that confidence and वो एक सहजता है उनके एक्टिंग में। कुछ भी ज़्यादा आपको बहुत ही वेल टोन बॉडी नहीं दिखेगी उनकी, या फिर कुछ बहुत ही ज़्यादा लुक्स पे काम किया है, या फिर महंगे कपड़े हैं, महंगी गाड़ी, ऐसा कुछ भी नहीं होता है। एंड यही एक सहजता है। अब यार देखो, प्लॉट में कुछ नया खास ऑफर्स कर, ऑफर करने के लिए तो है नहीं, पर अगर कास्टिंग के बारे में बात करें तो इसमें संदीप किशन मेन लीड में आपको दिखाई देंगे। सो, उनके अपोजिट में जो एक्ट्रेस है उनका नाम है दिव्यांशा कौशिक, जिनका कैरेक्टर ही मुझे समझ में नहीं आया। मतलब इतना ज़्यादा लूज़र टाइप का कैरेक्टर है उनका जो मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं आया। एंड इनफैक्ट एक लास्ट में एक ऐसा सीन है जहाँ पर वो सब कुछ छोड़ छाड़ के बस ट्रेन का टिकट लेकर भाग रही होती है, एंड I didn't understand क्यों। मतलब वो बहुत ही कंफ्यूजिंग वाला कैरेक्टर है, उनको बस पूरी मूवी में Uh, मुझे लगता है कि सिर्फ डांस करना था इसलिए उनको लिया गया। इनके बाद है विजय सेतुपति के अपोजिट में है वरलक्ष्मी जी, और uh, अगर इन इस मूवी में एक और अच्छे एक्टर है जो मुझे जिनकी एक्टिंग बहुत पसंद आई, तो उनका नाम है गौतम वासुदेव मेनन। भाई साहब मतलब एक परफेक्ट गुंडा कैसे ही दिखता होगा, क्या ही स्वैग उसका होता होगा, या फिर वो कैसे चलता होगा, कैसे बैठता होगा, कैसे देखता होगा, कैसे स्मोक कर, करता होगा, फिर कैसे उसके क्या क्या शौक हो सकते हैं, ये सारी चीज़ें मतलब मुझे लगता है कि इन्होंने बहुत ही बेहतरीन तरीके से प्ले की है। एंड कन्विंसिंगली हमें लगता है कि हाँ ये एक गुंडे है जो सबके बाप है, गुरु जिनका नाम है। इन सभी के अलावा वरुण संदेश और अनुसया भारद्वाज भी है। बेसिकली ये सारी मेन स्टार कास्ट मैंने आप सभी को बताई, वैसे तो और भी बहुत सारे साइड कैरेक्टर्स हैं, बट मुझे ये मूवी पर्सनली इतनी नहीं ज़्यादा अच्छी लगी टू बी वेरी ऑनेस्ट। सिर्फ और सिर्फ विजय सेतुपति का जो कैमियो है वो अगर कैमियो नहीं होता और अगर उनका रोल थोड़ा और लंबा चौड़ा होता तो बेसिकली हम सबको और ज़्यादा पसंद आती है film. But anyway I think it's always good to see him on screen and definitely इस मूवी को ओटीटी या फिर टेलीविजन पे आने तक का इंतजार कीजिए। बाकी मैं इस मूवी को दूंगी literally two stars out of five, और मैं एक्चुअली एक ही देने वाली थी बट एक और इसलिए क्योंकि विजय सेतुपति के लिए। बाकी आप लोगों को ये मूवी कैसी लगी आप मुझे बता सकते हैं। तेलुगु इंडस्ट्री से हो चाहे किसी भी इंडस्ट्री से हो, मैं कोई भी मूवी का रिव्यू देने के लिए तैयार हूँ। आप मुझे सिर्फ कमेंट सेक्शन में नाम छोड़ते जाइएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, टिल then peace out.